सोलन में जहाँ एक और जिला प्रशासन, सामाजिक संस्थाएँ व अन्य लोग कोरोना के प्रति लोगों को जागरूक कर रहे हैं तो अब वहीं एनएसएस भी लोगों की सहायता के लिए आगे आ रही है। देश के प्रधानमंत्री ने भी एनएसएस को इस कड़ी में लोगों की मदद करने का आह्वान किया, जिसके चलते अब हिमाचल प्रदेश में एनएसएस के स्वयंसेवक लोगों को जागरूक करने का प्रयास करेंगे ताकि कोरोना वायरस जैसी महामारी हिमाचल में अपने पैर ना पसार सके। इस विशेष कार्यक्रम के लिए हर जिला में पदाधिकारियों की नियुक्ति भी कर दी गई है। सोलन जिला संयोजक रितुंशु शर्मा ने बताया कि देश के प्रधानमंत्री के आह्वान और दिशा निर्देशों पर हिमाचल में एनएसएस के पदाधिकारियों की नियुक्तियाँ की गई हैं और लोगों को जागरूक करने के लिए जिला संयोजकों को ज़िम्मेदारी सौंपी गई है। वे सोलन में कोरो डिजिटल अभियान चलाने जा रहे हैं और अब डिजिटल माध्यम से ही लोगों को जागरूक करेंगे। उन्होंने बताया कि वे कोरोना से कैसे बच सकते हैं और जरूरतमंदों को सहायता कैसे पहुँचा सकते हैं, इसके लिए एनएसएस कार्य करेगा।
मेरा नाम रितांशु शर्मा है। मैं महाविद्यालय गवर्नमेंट कॉलेज सोलन का विद्यार्थी हूँ और एक एनएसएस वॉलंटियर हूँ और सोलन एनएसएस इकाई का वाइस प्रेसिडेंट हूँ। दोस्तों, हम सब जानते हैं कि विश्व में एक गंभीर समस्या चल रही है जिसे कोरोना वायरस के नाम से हम जान रहे हैं और भारत भी उससे अछूता नहीं रहा। और हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने एक ठोस कदम उठाते हुए 21 दिन लॉकडाउन का एक पहल रखी है और हम पूरे भारतीय उसका सहयोग दे रहा है। उसी दौरान उन्होंने अपील करी कि राष्ट्र सेवा योजना से कि वो भी देश के लिए कुछ करें। तो हमारे हिमाचल की टीम, एनएसएस टीम, हमारे वॉलंटियर कोऑर्डिनेटर श्री सुमित ठाकुर जी, को कोऑर्डिनेटर श्री नीरज शर्मा जी की अध्यक्षता में मुझे सोलन का डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर बनाया गया। मैं उनका धन्यवाद कहता हूँ। और हमने एक मिशन चलाया है जिसे कोरो अवेयर डिजिटल का नाम दिया गया है। इसमें हम लोग डिजिटल तरीके से लोगों को सरकार की द्वारा दी गई सभी समस्याओं से निवारण के लिए जो भी सूचना दी जाएगी हम लोगों तक पहुंचाएँगे। और इतना ही नहीं, यदि किसी व्यक्ति को सरकार तक पहुँचने में कुछ समस्या आ जाए तो हम उसका भी प्रबंध करेंगे और सरकार तक उनकी आवाज पहुंचाएँगे। दोस्तों, 21 दिन लॉकडाउन का टाइम है। हम सब जानते हैं कि घर में बैठकर हम जितना देश के लिए कुछ कर सकते हैं, सब अपनी तरफ से प्रयास कर रहे हैं। स्टेट, हिमाचल स्टेट की तरफ से, राष्ट्रीय सेवा योजना इकाई की तरफ से हम पूरे हिमाचल में 12 के 12 जिलों में इस अभियान को चला रहे हैं। डिजिटल कोरो अभियान का इसका हमारा नारा है और इससे हम प्रत्येक हिमाचलियों को या हमारे हिमाचल के जितने भी भाई बहनों को हम सहायता भी करेंगे।